नमश्कार में देख्षा सिंग बोल्सकाई में आपका स्वागत है टीवी एक्टरेस छवी मित्तल ने अपनी बहादरूई हिम्मत और होसले से फैंस को अपना दिवाना बना लिया है दरसल हाल ही में एक्टरेस की ब्रेस्ट कैंसर सरजरी हुई सरजरी के दोरान भी एक्टरेस सोशल मीडिया पर सुपर एक्टिव रही है और उन्हें ने अपनी मुश्किल जर्नी के हर पल को फैंस संग साजा किया राहत की बात यह है कि अब छवी मित्तल ठीक होकर घर आ चुकी है ब्रेस्ट कैंसर सरजरी के बाद खवी स्पेशल डाइट फॉलो कर रही है ऑलग चोटी सी गलत चीज़ खाने से भी कैंसर पेशन्स को मुश्किल हो सकती है शवी ने बताया कि उन्हें अपने चार अलग डॉक्टर्स और डायेटीशन से बात करते हुए अपना डाइट प्लान बनाया है जिसे वो कैंसर से रिकवर होने के लिए फॉलो कर रही है वो सुबह सबसे पहले उठकर खाली पेट लच्छमी तरू की पत्तियों की चाय पीती है यह कैंसर को ठीक करने में मदद करती है और इम्यूनिटी को स्ट्रॉंग करती है डॉक्टर् दूक्टर्स ने उन्हें जन्दगी भर वाइट शुगर रेड मेट और सोया नहीं खाने की बाद कही है चवी चाय भी बिना शुगर के ही पीती है इसके लावा छवी केक आइसक्रीम भी नहीं खा रहीं कैंसर में वाइट शुगर इस लिए मना की जाती है क्योंकि शुगर कैंसर सल्ज को फैलने में मदद कbling केलाज के दौरां चपीकु को डॉक्टर्स ने काफी ज़्यदा केफीन का सेवन करने के लिए कहा लेकिन एक्ट्रेस कौफी बिना दूद्रे चीजे ले सकती है इसके साथ ही वो कबरी के दोरान थोड़ा सा चिकन खाया जा सकता है ग्लूटन खाना कैंसर में मना होता है वो अपने लेंच में देशी घी का इस्तमाल करती है ताकि बॉडी में एनरजी और ताकत बनी रहे चवी दिन में एक बार चुकंदर पाउडर कोकोनेट क्रीम और फ्रेश पीनेट पा केंसर को कम कर देती है चवी ने बताया कि कैंसर बीमारी में खुद को हाइडरेट रखना बहुत जरूरी है इसलिए ज्यादा से ज्यादा पानी पीना चाहिए शाम के समय चवी एक केला खाती है या फिर घर पर बने हुए सत्तू के स्पेशल लड़ू खाती है जिसमें दे हीलिंग प्रोसर धीमा हो जाता है तो चवी ने अपना कैंसर के बाद रिकवरी के लिए डाइट प्लैन अपने फैंस के साथ शेयर कर दिया है खैर चवी अब धीरे-धीरे ठीक हो रही है और हम भी उन्हें हेल्दी लाइफ विश करते हैं